नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे Patna में कई ऐसे स्थान हैं जहां पे उन इलाकों का खुदाई किया जा रहा है और उन इलाकों में खुदाई को लेकर जो है बिहार सरकार जो है लगातार अपनी तत्परता दिखा रही है। राजधानी Patna में पुरातत्व विभाग खुदाई करने वाला है। बता दें कि राजधानी Patna के दो स्थानों पर पुरातत्व विभाग ने खुदाई करने को लेकर पहचान की है। बता दें कि बिहार सरकार की तरफ से खुदाई को लेकर पुरातत्व विभाग से अनुमति मांगी गई है। कहा जा रहा है कि इस खुदाई के बाद से बिहार के गौरवशाली अतीत का पन्ना खुलने वाला है। इतिहास के पन्नों में कुछ और पन्ने जुड़ जाएंगे। साथ ही साथ हम अपने बिहार के गौरवशाली अतीत के बारे में भी जान सकेंगे। उसमें कई नई कड़ियाँ जुड़ने की भी संभावनाएं बताई जा रही है। बता दें कि पिछले दिनों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गुलजार बाग प्रेस भवन कैंपस और फिर B N R teacher training B N R teacher training college के निरीक्षण किया, जिसमें पुरातत्विक खुदाई को लेकर विशेषज्ञों एवं अधिकारियों के साथ चर्चा की, जिसमें उन्होंने आवश्यक निर्देश दिए। इस दौरान उन्होंने कहा कि पुरातत्विक खुदाई को लेकर यहाँ से रह रहे लोगों को हटाना संभव नहीं है। अगर कहीं सरकारी ज़मीन है तो उसको देखकर वहाँ कुछ खुदाई की जाए तो बहुत सी जानकारियाँ मिल सकती है। हालांकि मुख्यमंत्री ने बताया कि पाटलिपुत्र है, यहाँ का इतिहास लगभग दो हज़ार साल पुराना है। यदि यहाँ के बारे में कुछ पता चल जाए तो यहाँ कितने टूरिस्ट आएंगे, साथ ही साथ नई पीढ़ी के लोग इसके बारे में ठीक से जान पाएंगे। इसके लिए हम लोगों की शुरू से ही इच्छा रही है, लेकिन कहीं ज़मीन रहने के कारण कुछ कर नहीं पा रहे हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने कहा कि कुम्हरार वाले इलाके में एक तालाब में पुनर्जीवन कार्य के दौरान खुदाई में ईंट की दीवारों के अवशेष मिलने की बात कही गई है। इधर अधिकारियों का कहना है कि यह ईंट दो हज़ार साल पुराना है। Patna क्षेत्र के ए एस I अधीक्षक पुरातत्व वैज्ञानिक गौतमी भट्टाचार्य ने कहा कि अधिकारियों ने Patna रेलवे स्टेशन से छह किलोमीटर की दूरी पर कुम्हरार में जारी खुदाई कार्य के दौरान दीवारों के अवशेष का पता लगाया है। उन्होंने यह भी बताया कि ए एस I केंद्र की मिशन अमृत सरोवर पहल के तहत संरक्षित तालाब का पुनर्जीवन कर रहा है। तालाब के अंदर मौजूद ईंट की दीवारों के रूप में महत्वपूर्ण अवशेष मिले हैं। ए एस I विशेषज्ञों की एक टीम दीवारों के पुरातत्विक महत्व का विश्लेषण कर रही है। उन्होंने यह भी कहा है कि ऐसा प्रतीत होता है कि यह ईंट कुषाण काल की है, लेकिन विस्तृत विश्लेषण के बाद ही इसके निष्कर्ष तक पहुंचा जा सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि इसके ईंट की दीवार मिलने के बारे में नई दिल्ली स्थित ए एस I मुख्यालय को पूरी जानकारी दे दी गई है। किन किन इलाकों में Patna में होगा सर्वे? फिलहाल जिन इलाकों में सर्वे की बात कही जा रही है उसमें है गुलजारबाग सरकारी प्रेस का खेल भवन, भद्रघाट, महावीर घाट, बेगम की हवेली, B N R training college.
मैदान, सैफ खान का मदरसा, मंसूर मज़ार, मेहदी मज़ार। Patna सिटी में जिन स्थानों को चिन्हित किया गया है उन इलाकों में जी पी आर सर्वे का काम आई I T Kanpur की टीम जून के अंत तक शुरू करेगी। सर्वे की रिपोर्ट आने के बाद से इसकी आगे की कार्रवाई की जाएगी। तो एक तरह से कह लें कि Patna के गौरवशाली अतीत को, या हम कह लें कि पूरे बिहार के गौरवशाली अतीत को एक बार फिर से खोजने की प्रक्रिया शुरू हुई है, जिससे कि यह पता चल सके कि हमारा गौरवशाली अतीत कितना मजबूत था, हम कितने संगठित थे। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।